देखिए दोस्तों, हमारे पास दो LED bulb हैं। ये दो तरह से ख़राब होते हैं। एक तरह से मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा और दूसरा वाला नेक्स्ट में। देखिए, जैसे कि ये हम देख रहे हैं, इसमें क्या होता है कि बल्ब बिल्कुल बंद हो जाता है, बिल्कुल भी नहीं जलता है। मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि ये देखिए, मैंने सेटअप बनाया हुआ है, ये होल्डर बनाया मैंने। अब मैं इसको इसमें लगा देता हूँ। आप देख रहे हैं ये बिल्कुल नहीं जल रहा है। अब जब मैं इस इसको ऐसे ही लगा लगा के और फिर हमें चेक करना है कि ये कहाँ से short है, मतलब कोई एक एलईडी इसकी ख़राब होगी और वही बदलेंगे। जनरली हम सबको चेक करते हैं, लेकिन एक की पॉइंट है रहता है कि ये सबसे लास्ट वाले यहीं वाले कोई या ये वाले कोई ख़राब होते हैं। तो देखिए चेक करते हैं, ये देखिए ये दोनों जल रहे हैं, इसको जलाऊंगा ये तीनों जलेंगे। ये देखिए ये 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 फिर ये। तो यहाँ से देखिए आप ये सारे जल रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जितने भी हैं ये सब जल रहे हैं। और यहाँ पे जब मैं ये करूँ, इसमें चेक करूँगा तो ये भी जल रहा है, यानी कि ये L2 वाला जो है, देखिए इसको जूम करके L2 लिखा हुआ है, यही ख़राब होता है। अब इसको हम करेंगे ये कि सिर्फ एक वायर लेना है और इसको ऐसे पकड़ना है। ये रिस्की बहुत रहता है, इसलिए आप हमेशा अपनी सेफ्टी का ध्यान रखें। अब देखेंगे आप कि मैं इसको ऐसा रख के और बस इसको short करूँगा, मतलब कि इसको मैं डिस्कनेक्ट कर दूंगा इस LED सीरीज़ से, तो बाकी के सारे बल्ब जलने लगेंगे। देखिएगा थोड़ा सा टाइम लग रहा है, ये देखिए। तो बस अब हमें करना ये है कि मैं इस सोल्डरिंग आयरन की मदद से इसके दोनों तरफ से ये वायर का एक छोटा सा पीस लेके सोल्डर कर दूँगा।